Radhe Radhe सारे भैया ने। तो भाई Option hedging की एक और क्लास में आपका स्वागत है। देखो जब भी मार्केट में आ रहे हो ना, डायरेक्टली Option buying या सेलिंग करने की बजाय ऑप्शन हेज करके काम करो। क्या होता है उसमें, छोटा स्टॉप लॉस और बड़ा टारगेट, सिंपल सी बात है। ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। अभी देखो मेरे को लगता है कि मार्केट को नीचे आ जाना चाहिए, ठीक है। डायरेक्टली टॉपिक पे आता हूँ, कोई ज्यादा टाइम। देखो ऑप्स्ट्रा की ये वेबसाइट है, इसमें हम लोग स्ट्रेटेजी बिल्डर है, ठीक है ना, इसमें हम लोग यूज करते हैं। अब इसमें मैंने किया क्या, मैंने इसमें बनाई दो पोजीशन। अभी निफ्टी का प्राइस चल रहा है चौबीस हजार चार सौ सत्रह, ठीक है, चौबीस हजार चार सौ सत्रह। मेरे को लगता है कि यहां से निफ्टी को नीचे आना चाहिए। सिंपल सी बात है, ये चौबीस चार सौ सत्रह बिल्कुल अपना ब्रेक इवन पॉइंट है, ठीक है ना, चौबीस चार सौ चार, ठीक है ना, ये दो चार पॉइंट का इस पॉइंट पे। अब मेरे को लगता है मार्केट को नीचे आना चाहिए। अगर नीचे आई तो मेरे को कितना प्रॉफिट हो सकता है, छब्बीस सौ रुपए का। बात समझे, ठीक है। अगर ऊपर गई तो लॉस भी तो होगा, कोई भी ऐसी चीज मार्केट में है ही नहीं भाई जिसमें लॉस ना होते हो, होते हैं कम हो जाते हैं, ठीक है। लॉस हो सकता है ग्यारह सौ रुपए का इस पॉइंट पे। अब ये होगा कैसे भाई, क्योंकि कई बार होता है ना, मेरे को लगा कि भाई मार्केट ऐसे ऊपर जा रही है, ऐसे ऊपर जा रही है, मेरे को इस पॉइंट पे लगता है यार मार्केट को नीचे आ जाना चाहिए, मैं क्यों ना पुट बाय कर लूं। दो टाइप के हैं, ये अमित है अपना वही, और यहाँ पे एक सुमित नाम का बंदा है। ये क्या करता है, Option hedging. ये अमित है, ये सिंपल ऑप्शन में ट्रेड करता है। इसको लगा कि यहाँ से नीचे आना चाहिए, इसने क्या किया, यहाँ पे पुट बाय करेगा, इसने एक पुट बाय कर लिया, यहाँ पे इसने स्टॉप लॉस रख लिया, ठीक है। मार्केट ने क्या किया, धीरे गई, इसका स्टॉप लॉस हिट किया, ये मार्केट से बाहर लॉस लेके एग्जिट कर गया, ठीक है ना। अगर पुट लेता हूं मार्केट ऊपर चलेगी, भाई लॉस होगा कहीं ना कहीं तो बुक करना पड़ेगा। फिर मार्केट एकदम से गिर गई। अब ये बेचारा क्या करे यार, नहीं आता आया। यहीं पे एक अपने पास सुमित है, मार्केट ऐसे ऊपर जा रही है, इसको भी यहीं पे लगा कि मार्केट को नीचे आ जाना चाहिए। इसने क्या किया, ओ, ओ, अपना ऑप्शन हेज कर किया, ये भी समझाऊंगा आपको, उसका टेंशन ना लो। इसने Option hedging किया, मार्केट ऊपर चलने लगा, ठीक है भाई, इसको भी कंफर्म हो गया लॉस हो जाएगा, बट भाई कितना ही ऊपर तक चला जाए, इसको पता है इसको कितना लॉस होगा, बट अमित को नहीं पता। मार्केट जितना ऊपर जाती जाएगी इस अमित को उतना ही लॉस होता रहेगा जब तक इसके ऑप्शन का प्रीमियम जीरो नहीं हो जाता, ठीक है। तो भाई अमित की तरह काम ना करके हम लोग सुमित की तरह करेंगे। जब प्रॉपर तरीके से प्राइस एक्शन, मार्केट का मोमेंटम, हर चीज समझ में आ जाएगी, जब धीरे धीरे अमित की तरह काम कर सकते हैं। अब होगा क्या, जैसे कि सुमित का केस था, उसने यहाँ पे ऑप्शन हेज किया, उसको लगा मार्केट को नीचे आना चाहिए, फिर भी मार्केट ऊपर गई, कोई नहीं भाई सुमित बिना टेंशन के बैठा है, नीचे आने लग जाएगी, ये फिर प्रॉफिट में आ जाएगा। तो इस तरह से काम करो। आ जाते हैं अब अपने मेन पॉइंट पे। देखो मेरे को लगा इस लेवल से मार्केट को नीचे आना चाहिए। अब उसके लिए क्या करूंगा, मार्केट है चौबीस चार सौ सत्रह पे, मैंने चौबीस तीन सौ का चौबीस तीन सौ का इन द मनी का कॉल है, ठीक है। वो एक लोट, एक लोट पे ही काम करें, मैंने सेल कर दिया जिसका प्राइस एक सौ सतासी रुपए चल रहा था। आप भी ये प्रैक्टिस करके देखना, कोई भी आपके पास ऐप है उसमें ना सारे पॉइंट है ना कैलकुलेट करना Option hedging में, मतलब जो जो स्ट्राइक प्राइस है ना उसके अकॉर्डिंग। चौबीस चार सौ सत्रह पे है, चार सौ भी मान लेते हैं, चौबीस चार सौ पे है, ठीक है, राउंड नंबर में बात करते हैं। तो इसका सौ पॉइंट इन द मनी का कितना, सौ पॉइंट इन द मनी का एक लोट सेल कर देंगे। तो एकदम से आप बोलोगे सर सेलिंग में तो ज्यादा पैसा लगता है, सवा लाख के अराउंड आपका फंड चाहिए, उसका भी सॉल्यूशन है। इसको पहला ऑर्डर ये एग्जीक्यूट ना करवा के चौबीस चार सौ पे है तो पचास पॉइंट चौबीस चार सौ पचास का थोड़ा सा आउट ऑफ द मनी का एक लोट बाय कर लो पहले। जैसे ही ये बाय कर लोगे, बाय करते ही इसको सेल कर देना। आपके पास है ना पंद्रह हजार रुपये होने चाहिए, पंद्रह तो नहीं यार, ये बीस बाईस हजार के अराउंड इतना रुपया होना चाहिए आपके पास, आपकी ये पोजीशन हैज हो जाएगी। बट पहले बाई करके, पहले बाइंग होगी तभी आप सेलिंग कर सकते हो कम पैसों में भी। अब ये पोजीशन हैज होगी। अब इसका सिनेरियो समझते हैं। सपोज करो यहां से मार्केट नीचे चलना स्टार्ट हो गई, अब नीचे चलेगी तो मेरे को प्रॉफिट तो होना ही है, क्यों? ये आउट ऑफ द मनी का जो मैंने कॉल बाय किया था ये क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है ना। आउट ऑफ द मनी का कॉल बाय कर रखा, मार्केट नीचे जा रही है, जीरो हो जाएगा। तो मेरी जेब से कितने गए रुपए, एटी थ्री रुपए का मैंने कोई भी चीज खरीदी, देसी भाषा में समझते हैं तिरासी रुपए की मैंने कोई चीज खरीदी, उसकी वैल्यू जीरो, तो मेरे को कितना लॉस हो गया यहाँ पे, तिरासी पॉइंट का। बात समझे, मार्केट और नीचे चली। अब मैंने चौबीस तीन सौ का ये चीज बेच भी तो रखी है, कितने की बेची है, एक सौ सत्तासी रुपए की। अब एक सौ सत्तासी की कोई चीज मैंने बेची थी वो भी जीरो की होगी, तो मेरे को एक सौ सतासी पॉइंट का प्रॉफिट हो गया ना। एक सौ सतासी पे बेच दी, जीरो पे खरीद ली, जीरो पॉइंट जीरो फाइव पे, ऐसा, ठीक है ना। तो मेरे को एक सौ सतासी पॉइंट जेब में आ गए। तिरासी रुपए की कोई चीज खरीदी थी वो भी जीरो होगी, तो अपने पास बच गए ना हंड्रेड प्लस पॉइंट। बात समझे लॉजिक कि मैंने सस्ते में चीज खरीद रखी है, कोई तिरासी रुपए की चीज खरीदी थी, महंगी चीज बेच दी वन एटी सेवन की, तो बात समझे। तो अगर दोनों का प्राइस जीरो हो गया, दोनों का प्राइस जीरो हो गया तो ठीक है ना, मेरी जेब से तिरासी गए पर एक सौ सतासी आए भी, तो जो चीज बेची थी एक सौ सतासी रुपए की उसकी वैल्यू भी जीरो हो गई है, तो ठीक है जीरो पॉइंट जीरो फाइव पे उसको बाय कर लेंगे। ऑर्डर तो कंप्लीट करना पड़ेगा। जैसे कि ये चीज हमने बाय कर रखी है तो इस ऑर्डर को एग्जीक्यूट करना है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव पे इसको बेच देंगे। बात समझे? चलो एक बार और क्लियर कर देता हूं आपको। देखो भाई ये सुमिता है, इसने एक एक कॉल था, ठीक है ना, कॉल की बात करें, एक कॉल इसने 83 रुपए का बाय कर लिया, ठीक है भाई, इसको लॉस होगा। जैसे इस कॉल का प्राइस नीचे आता जाएगा आता जाएगा, इसका प्राइस आ गया भाई वन, एक रुपए पे ही बात करते हैं, आ गया। तो इसको यहाँ पे कितने रुपए, कितने पॉइंटों का लॉस हो गया, 82। भाई मैं पॉइंट और रुपए बोलने में ना थोड़ा गड़बड़ कर दूंगा, तो ध्यान रखना इस चीज का। देख बयासी रुपए का इसको क्या हो गया, बयासी पॉइंट का इसको लॉस हो गया, सीधी बात है, ठीक है भाई। इसने क्या कर रखा था, एक कॉल 187 का इसने क्या कर रखा था, सेल कर दिया था, पहले बेच दिया, अब इसने बेचा है तो जैसे जैसे इसका प्राइस डाउन आएगा इसको प्रॉफिट होगा, क्योंकि पहले बेच रखा ना। अब इसका प्राइस आ गया वन, तो इसने यहाँ पे क्या करेगा, वन पे इसने क्या कर लिया, बाय कर लिया, तो इसको कितने का हुआ, 186 पॉइंट का प्रॉफिट। अब बात समझे, एक सौ छियासी का प्रॉफिट हो गया, बयासी का लॉस हो गया, तो इसके गले में तो फिर भी आए ना पॉइंट, कितने आ गए, 84 पॉइंट के लगभग इसको प्रॉफिट हो गया। 84 इंटू में, ठीक है ना, इसके अपने निफ्टी के लोट साइज के साथ मल्टीप्लाई करके देखो प्रॉफिट है। तो ये hedging होती है। ये तो सिनेरियो था भाई, नीचे चली तब नीचे चली, अब ऊपर चलने लगी तो ये लॉस कैसे होगा, ये प्रॉफिट का सिनेरियो समझ में आ गया ना कि प्रॉफिट क्यों हुआ। अब मार्केट ऊपर चलने लग गई, जो इसने एक कॉल बाय किया था, ठीक है ना, एक कॉल बाय किया था 83 का, ये चीज बाय की थी, ठीक है, ऊपर चलेगी बढ़ेगा, प्रॉफिट होगा, बल्ले बल्ले है। बट इसने एक कॉल है ना सेल भी कर रखा था 187 का, इसने सेल कर रखा था। मार्केट ऊपर जा रही है तो इसका प्राइस भी ऊपर जाएगा, पहले बेच रखा तो इसमें इसको क्या होगा, लॉस, उसमें क्या होगा, प्रॉफिट। बात समझे? अब कहां पे तो जाके रुकेगा ना, क्योंकि इसमें लॉस बढ़ता रहेगा, इसमें प्रॉफिट बढ़ता रहेगा, तो बात तो सेम है। अब मार्केट ने क्या किया, 450 पे आके चौबीस चार सौ पचास पे यहां पे एक्सपायरी दे दी, यहां पे एक्सपायरी दे दी। मेरा 24,450 का कॉल था, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, जहां पे 24,450 के कॉल की वैल्यू क्या होगी एक्सपायरी वाले दिन, जीरो, क्योंकि वो एट द मनी पे है। तो ये 83 वाला हो जाएगा उसका जीरो का, होगा कि नहीं? बिल्कुल होगा भाई। चौबीस तीन सौ का कॉल, चौबीस, चौबीस तीन सौ का कॉल, मार्केट कितने पे है, 450 पे। चौबीस तीन सौ के कॉल की वैल्यू क्या होगी, 150, क्योंकि 150 पॉइंट का ही तो गैप है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, 150। अब एक बात समझो, 150 होगी, हमने कितने पे बेच रखा है ये 180, 187 पे, एक सौ सतासी पे ये चीज बेची थी, इसका प्राइस 150 हो गया। अब यहां से कितने प्रॉफिट हुआ अपने को, 37 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ? इसमें 37 का प्रॉफिट हुआ, इसमें 83 का लॉस हुआ। अब कितना है, 83 माइनस 37, ये अपना ओवरऑल लॉस है इतने पॉइंट का। होप अब तो ना आराम से क्लियर हो गया होगा। कुछ चीज आप प्रैक्टिस करके देखना, ठीक है, इस चीज में, क्योंकि जो चीज खरीदी बेची, कितने की खरीदी बेची, वो चीज याद रखना। एक्सपायरी का आपको बता ही दिया, अगर 24, एक सेकंड चल जाए यार, चौबीस पाँच सौ पे भी अगर मार्केट एक्सपायरी देती है, चलो एक एग्जांपल और देता है, चौबीस पाँच सौ भी कर दिया, तो चौबीस तीन सौ के कॉल की वैल्यू क्या होगी, दो सौ, दो सौ का होगा। एक सौ सतासी पे बेचा था तो कितने का लॉस हो गया, 13 पॉइंट का हमें इसमें लॉस होगा, क्योंकि 200 का हो गया, एक सौ सतासी बेचा था। बट चौबीस चार सौ पचास का कॉल चौबीस हजार पांच सौ पे आ गई मार्केट, तो ये इसकी वैल्यू कितनी होगी, 50। खरीदा कितने पे था, 83 पे, तो यहाँ पे कितने का लॉस हो गया, 33 पॉइंट का, 33 का लॉस यहाँ पे हो गया, ठीक है, बट प्रॉफिट भी तो हो गया 13 पॉइंट का, तो 20 पॉइंट का लॉस हुआ। कैलकुलेशन में तो गड़बड़ नहीं कर दी है। देखो चौबीस तीन सौ का कॉल मार्केट आ गई चौबीस पांच सौ पे, ये लॉस फिक्स रहेगा, ये नहीं हिलने वाला, ये इतना ही रहेगा। चौबीस तीन सौ का था, इसकी वैल्यू हो जाएगी दो सौ, दो सौ हो जाएगी। वन एट्टी सेवन पे बेचा था तो लॉस कितने का हो गया अपने को, 13 पॉइंट का लॉस, ठीक है, ये लॉस है भाई, तभी तो बोलूं गड़बड़ कर दी। चौबीस चार सौ पचास मार्केट आ गई पांच सौ पे, तो कितनी वैल्यू होगी, 50। 83 पे बाय किया था, 50 का हो गया, 33 पॉइंट का यहाँ पे भी लॉस। अब ये लॉस फिक्स रहेगा, कितना ही मार्केट है अपने को इतना 46 पॉइंट का लॉस फिक्स है, ये कहीं नहीं जाने वाला। तो ये चीज रहेगी अपने, और थोड़ा प्रैक्टिस करना। हाँ थोड़ा कैलकुलेशन में गड़बड़ कर गया हो ना तो मैं ऐसा ही करता हूं मैं तो। बाकी कॉन्सेप्ट यही है, आप अच्छे से सीखो, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। ओके भाई, radhe radhe.